हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? होप आप सब लोग ठीक होंगे। आज मैं बनाने वाली हूँ sabudana khichdi, जो कि बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। देखिए, जिसके लिए दो मीडियम साइज़ के आलू को मैंने इस तरह से बारीक कट कर लिया है। देख सकते हो आप लोग, थोड़े मोटे मोटे रखे हैं मैंने। और ये साबूदाना जो है रात भर मैंने भिगा लिया था। एक पाव साबूदाना लिया है मैंने और ये आधा पाव शेंगदाना है, जिसे कि मैंने बारीक भून कर इसका एक जो है बिल्कुल बारीक पीस लिया है। तो ये देखिए, साबूदाने को मैं इस एक बाउल में निकाल रही हूँ ताकि ये फूल कर ज़्यादा हो चुके हैं, मिक्स करने में प्रॉब्लम होगी। इसके लिए मैं दूसरे बाउल में आधा निकाल रही हूँ और इसमें आधा। तो हम इसे अच्छे तरीके से ये देखिए इस तरह से कर लेंगे। और इसी के साथ ये जो मैंने शेंगदाना पीस लिया है बारीक, वो हम लोग डालेंगे इसके अंदर। इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने इसे पहले ही भून लिया था, भून कर बिल्कुल बारीक पीस लिया है। देख सकते हो आप लोग, इस तरह से हम लोग मिक्स करेंगे। ये देखिए, इसे मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अभी आलू को जो है बॉईल होने के लिए रख देंगे हम लोग। ये देखिए फ्रेंड्स, आलू को मैंने आधा कच्चा ही पका लिया है क्योंकि हमें इसे तेल में फ्राई करना है, तो इसे बस आधा ही मैंने पका लिया है, पूरी तरीके से बॉईल नहीं किया है। ये देखिए, बॉईल हो चुके थे आलू, इसे छान लिया है मैंने। अब गैस को ऑन करूँगी और इस पर एक कढ़ाई रखूँगी और इसमें दो बड़े चम्मच जो है रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ और इसे गरम कर लेंगे अच्छे तरीके से। और गरम होने के बाद जो आलू मैंने कट करके रखे थे, जो बॉईल वगैरह मैंने किए हैं आधे कच्चे, इसे अब अच्छे तरीके से हम लोग फ्राई कर लेंगे पाँच मिनट तक। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने पाँच मिनट तक इसे अच्छे तरीके से फ्राई कर लिया है। बस अब मैं इसे निकाल लूँगी। देख सकते हो इसका कलर वगैरह आप लोग लाल हो चुके हैं, ये थोड़े से पिंक जैसे। तो बस इसे हम निकाल लेंगे। ये देख सकते हो आप लोग इस तरीके से। इसी के साथ अब इसी तेल में मैं जो है हरी मिर्चें डाल रही हूँ, चार से पाँच। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हो तो और भी डाल सकते हो। ये देखिए, इसे मैंने भून लिया है। देख सकते हो आप लोग मिर्चों को अच्छे तरीके से फ्राई हो चुके हैं। इसी के साथ जो हमने साबूदाना और ये जो है पूरा इसमें मिक्स करना है। ये देखिए, इसमें डाल देंगे हम लोग सारा साबूदाना और इसी के साथ नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालिए और इसी के साथ जो है आलू भी मैंने डाले हैं। अच्छे से मिक्स करके इसे ढककर पाँच मिनट तक हम लोग पका लेंगे और बीच में चलाते रहें आप एक दो बार। तो चलो मैं इसे ढक लेती हूँ और पाँच मिनट बाद आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो चुके हैं। हमारा साबूदाना जो है बिल्कुल खिला खिला बनकर रेडी है। एकदम परफेक्ट साबूदाना, बहुत ही टेस्टी बना है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलो हम इसे सर्व करते हैं। देख सकते हो आप लोग कितना खिली खिली हमारी खिचड़ी बनी है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी sabudana khichdi जो है बिल्कुल परफेक्ट बनाई है मैंने। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और खाने में तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब है। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और subscribe करना ना भूलें। ये देखिए कितनी अच्छी बनी है। फुल नाइट मैंने साबूदाने को जो है पहले ही भिगा लिया था। आप चाहे तो दो तीन घंटा पहले भी इसे भिगा सकते हो। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।